बर्दिया को बार बर्दिया नगरपालिका मा बिगत एक बरस देखी सिकल सेल रोग पहीचान का लागी रगत परिक्षान भई रहे हो सा। नेपाल मैं पहीलो पटक थारू समदाय को घर घर मा गयरा तथ्यांका शंकलन गरी नमुना शंकलन गरना थालिये को हो। नेपाल स्वास्थिया अनसंधान परिशत का अनसंधान अधिकिर्थ जक्टर परमद चौधरी ले बताय। मिले सिकल सेल डीजिस को बारे मा कुरा गर्द खेरी सिकल सेल डीजिस बने को यहवडा बंसानुगात रोगा। यो तपाईको रेट सेल अर्वीसी बनने हेमोगलोविन मा चाहिए। तपाईको एफेक्टेर हुनचा म्यूटेशन हुनचा जीन। जहां तपाईको शिक्स कोडन बनने हाउमोपोजिशन मा चाहिए। रोग पहिचान पसी बार बरदिया नगर पालीकाले तेसको दवस्थापन को योजना अगाडी सारन। एस रोग को निवनिकरन रसमा अधान का लागी पहिलो प्रार्थमिक तामा राखी योजना अगाडी बढ़ावनी बार बरदिया नगर पालीका का मियर दुर्गा बहादुर थारूले बताए। उनले बिरामी पहिचान का लागी परिचे पत्र दी रोग फिला परेका वा पोजिटिब देखेका बेच बिवहागरन नेरू सहित गरी रोग लागना न दिने बताए। आमी अब यो टोटल मा कती जना चाहिने रोगी, कती जना ट्रेट, कती जना निरोगी बने कुरा आमी तथ्यांका रिजल्ट अब आमी लियांचूं। शारवजनी गरचं। त्यों गरनो बंदा पहिला जती जना रोगी हुनूंच। चुट्टे अमिले उवारू लाइ बसालेरा आमी उवारू लाइ काउंसिलिंग अरचं। उवार लाइ सुजाब सलादी चं। पर तेशिवाजनी अब आपनो पुरही नगर भरी आमी चाहने तेश रोगी हुन। नगरी चाहिने ख़ांच अपवियां चालाँ। आमी अब कोई पनी नया बच्चा मा आब सिकल सेल नजावस बनना का लागे आमी ब्रेक गर चाओं आमी ब्रेक गर चाओं